जैशरी महांकाल, जैशरी महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिल से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आबार है आप जो प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत धन्यवाद दोस्तो बाबा भूलेनात आपको हमेशा खुश रखे हमेशा आनन में रखे हमारी बस यही दुआ है आज इस टूडियो में हम बात करने वाले हैं कि हजारों वर्स पुराना रहस में आपके सामने रखने वाला हूँ यह रहसी क्या है और यह जो है यह बिल्कुल कारगर तरीका है और यह बात शायद आपको किसी ने नहीं बताई होगी और यह बात आज में इस टूडियो में आपको बताने वाला हूँ तो यह जो रहसी है जिसके बारे में हम इस टूडियो में बात करेंगे और आप शगून जीवन में जो जो कटिनाई हैं परिशानिया हैं उन सब का आपको हल और निवारन की और आप जाएंगे जितना उलज रहें उतना उलजेंगे नहीं जीवन में जो भी शांती, सुकून, धन, धन, दोलत, शोहरत जो भी चाहिए आपको वो सब ही मिलेगा और ये इश्वर की इच्छा से ही मिलेगा, मतलब सही तरीके से ही मिलेगा, ये तरीका जो रहसी में आज आपसे बात करने वाला हूँ, वो सही तरीके से मिलेगा, कोई भी गलत तरीका नहीं है, तो हम उस पर बात करें और वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ाए, उससे पहल लेनात को कोई एक नाम लिखे जो आपको अच्छा लगे और अगर अपनी कुंडली का अनलिसिस हमसे करवना चाहते तो स्क्रीन पर नमबर चली रहे हैं WhatsApp पर appointment लेकर आप हमसे बात कर सकते हैं तो हम उद्दे पर आते हैं दोस्तों कि जो रहस हैं जिसको आपको जानना है वो है जब अब इसको यहां से छोड़ कर वीडियो को मज जाएगा कि हमारे पुराने रिशी मुनी थे जो हजारों बरस तक कई सालों तक एक मंतर का जाप करते थे कोई एक मंतर को कहीं कहीं बार वो जब करते थे और उसकी सिद्धी होने पर उन्हें इश्वर दर्शन देते थे और दर्शन देने के बाद वो इस विश्व के कल्यान के लिए अपनी इच्छा प्रकट करते थे लेकिन वर्तमान कल्यू गया है तो इस आयू में हम एक कोई मंत्र रख लें, चाहे आप शिरी घनेश रख लें, या आप कोई सा भी नाम रख दें, मैं तो कहता हूं सबसे आसान है राम का नाम रख लो, सीता राम, और उसका जब जो है, वो continue करें, मतलब अपने कर्म को करते जाए, अपने नोकरी, पेशा, कर्म जो हम दो वक्त के गुजर बसर के लिए चीठे करते हैं, वो बेशक आप करते जाए, उसके साथ, या तो अपने mobile में उस तरह का मंत्र जब खुद करके, record करके, बार-बार सुने या खुद मन में उसका उच्छरन चलने दे, दोस्तों आप जितनी बार करेंगे, उतना ज़्यादा प्रभावशाली आपके लिए होगा, पर सर्त ये है, कि इस मंत्र को जब जब आप करेंगे, तो आपके साबने बहुत से लाला चाहेंगे, मतलब आपकी वानी में सत्तित आपका मन शांत रहने लग जाता, आपके काम सोता ही बनने लग जाते हैं, ये जब का बहुत बड़ा चमत कार है, जो आप खुद इसे करें और अनुभो करें, और फिर कमेंट्स करें